हेलो स्टूडेंट्स, मैं कोमल गुप्ता आपकी केमिस्ट्री टीचर, और हम पढ़ रहे थे इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री Coordination Compounds। भाई कोऑर्डिनेशन कंपाउंड की जो लास्ट क्लास में हमने बात की थी, वहाँ हमने वर्नर्स की थ्योरी कंप्लीट की थी और उसकी थ्योरी के बाद आज हम बढ़िया सी चीज़ें पढ़ने वाले हैं जो कि है नॉमेनक्लेचर। भाई एक नॉमेनक्लेचर तो हमने ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में पढ़ा था, एक नॉमेनक्लेचर हम यहाँ इनऑर्गेनिक में पढ़ते हैं। Coordination Compounds का नॉमेनक्लेचर टोटली डिफरेंट है किससे, ऑर्गेनिक कंपाउंड्स वाले नॉमेनक्लेचर से, क्योंकि भाई कार्बन की प्रॉपर्टीज, डी ब्लॉक की प्रॉपर्टीज, लिगेंड्स वाली प्रॉपर्टीज सब बहुत वेरी करती हैं, लेकिन सिंपल भी बहुत है। तो शुरू करते हैं यहाँ पे हम सारे इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स का, Coordination Compounds का नॉमेनक्लेचर। भाई नॉमेनक्लेचर करने के लिए यहाँ भी एक रूल है, वन बाय वन हम हर एक स्टेप को समझेंगे। और नॉमेनक्लेचर से दो तरीके के क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं। फिक्स है, नॉमेनक्लेचर से क्वेश्चन आता ही आता है। दो पैटर्न्स पे होते हैं। पहला पैटर्न क्या होता है, या तो आपको भाई क्वेश्चन दे देगा, कोई भी फॉर्मूला दे दिया और उससे आपको नॉमेनक्लेचर करवाएगा, या दूसरा क्या होगा, आपको भाई उसका नॉमेनक्लेचर दे देगा और आपको क्या करना होगा, उसका फॉर्मूला राइट करना होगा। तो आज की क्लास में हम ये दोनों ही मेथड सीखने वाले हैं। तो पहले हम सीखते हैं कि जो गिवन कंपाउंड है, गिवन कोऑर्डिनेशन फॉर्मूला है, इसको नॉमेनक्लेचर कैसे करते हैं। पहले किसका करते हैं, बाद में किसका करते हैं, लिगेंड्स का नॉमेनक्लेचर कैसे करते हैं, सारी चीज़ों की हम यहाँ बात करते हैं। तो देखो भाई, सबसे पहले मैं एक चीज़ पूछना चाहती हूँ। ये हमारे पास है NaCl और ये क्या है, kind of a simple salt. तो भाई सिंपल सॉल्ट का नॉमेनक्लेचर हमें सबको पता है। ये क्या है, सोडियम क्लोराइड। तो सोडियम क्लोराइड के बारे में हम सब जानते हैं और हमें ये भी पता है कि भाई ये जो है Na प्लस होता है और ये क्लोरीन माइनस होता है। इतनी बात क्लियर है, ठीक है भाई। सोडियम पॉजिटिव होता है मतलब कैटायन होता है और इसको हम पहले लिखते हैं। इसका मतलब भाई पहले जो हम नॉमेनक्लेचर में यूज करेंगे वो हमारे कैटायनिक पार्ट को करेंगे और बाद में जिसका हम नॉमेनक्लेचर करेंगे वो होगा हमारा एनायनिक पार्ट मतलब एज यूजुअल जैसे हम बाकी ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स का नॉमेनक्लेचर करते हैं, पहले कैटायन का और फिर एनायन का। जो पहले होता है वो कैटायन होता है, जो बाद में लिखते हैं हमेशा हम फॉर्मूले में वो एनायन वाले पार्ट को लिखते हैं। आप कोई भी एग्जांपल देख सकते हो, जैसे C A C L two, N A C L मैंने आपको बता ही दिया, एच टू एस ओ फोर। तो इसमें हमें पता है भाई ये पॉजिटिव है, ये पॉजिटिव है, ये नेगेटिव है, ये नेगेटिव है। इसका मतलब इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में या कोई भी केमिस्ट्री में एक चीज तो फिक्स है, पहले आएगा हमारा कैटायनिक पार्ट और फिर आता है हमारा एनायनिक पार्ट। वैसे ही कोऑर्डिनेशन में भी पहले जो हम नाम करेंगे किसका करेंगे, कैटायनिक पार्ट का, ठीक है। अब आप देखो यहाँ पे मेरे पास अगर मैं आपको बोलूं कि भाई मैंने ये एक कोऑर्डिनेशन कंपाउंड ले रखा है इस ब्रैकेट में, ठीक है, और यहाँ मैंने दूसरा कोई एक्स वाई जेड एलिमेंट ले लिया, ठीक है, यहाँ मैंने मैं ले लेती हूँ ए बी सी डी, ठीक है। तो इसके अंदर कैटायन कौन सा हुआ भाई, ये जो मेरा गिवन पार्ट है ये मैं बोलूंगी ये मेरा कैटायन है और जो बाद में है ये मेरा एनायन है। इसका मतलब जरूरी नहीं कि जो कैटायन है वही कोऑर्डिनेशन कॉम्प्लेक्स हो। क्वेश्चन में ऐसे भी मिल सकता है जैसे ए बी, ठीक है, ये कोई एलिमेंट है और यहाँ पे आपको वापस से कोई मिल जाए बी सी डी ई, ये एक कोऑर्डिनेशन कॉम्प्लेक्स मिल जाए, तो इस बार क्या होगा भाई, ये कैटायन हो गया क्योंकि ये पहले गिवन है, और ये क्या हो गया हमारा एनायन। इज दैट क्लियर? ठीक है भाई। या फिर क्या हो सकता है, दोनों ही एंटिटी, दोनों ही पॉजिटिव और नेगेटिव वाले कोऑर्डिनेशन कॉम्प्लेक्स में मिल जाए। बात आ रही है समझ में? तो कोई भी फॉर्मेट में आपको जो है कोऑर्डिनेशन कंपाउंड मिल सकता है, जरूरी नहीं कि जो फॉर्मेट हम देख रहे हैं उसी में हमें कंपाउंड गिवन हो, इनमें से कोई भी फॉर्मेट मिल जाएगा। बात क्लियर है? पहला कैटायन होगा, दूसरा एनायन होगा, इतनी भी चीज हमें क्लियर है। अब हमें जब नॉमेनक्लेचर की बात करेंगे तो पहले हम जिसका नॉमेनक्लेचर करेंगे वो हमारे इस कैटायन पार्ट का, ठीक है, चाहे वो कैटायन कोऑर्डिनेशन कॉम्प्लेक्स में हो चाहे सिंपल हो। तो जैसे कि हमारे पास एग्जाम्पल है, इसमें जो पहला कैटायन है वो क्या हुआ भाई, ये पूरा ब्रैकेट जो है ये मेरा कैटायन है और हमें पता है क्लोरीन जो है नेगेटिवली चार्ज एनायन होता है, ठीक है। तो पहले इसका क्या करना है, हमें नॉमेनक्लेचर करना है। अब बात यह है कि इसका नॉमेनक्लेचर कैसे करेंगे, क्योंकि इसमें क्या है, लिगेंड्स भी है, ठीक है, और साथ में क्या है, सेंट्रल मेटल एटम भी है। अब लिगेंड्स के पास क्या होती है, डेंटिसिटी होती है। इसका मतलब क्या होता है कि लिगेंड कैसा है भाई, यूनिडेंटेट है, बाइडेंटेट है, ट्राइडेंटेट है, और कोऑर्डिनेशन नंबर से भी क्या होता है, यहाँ पे इस कॉम्प्लेक्स के नाम पे फर्क पड़ेगा। और एक और चीज, ये जो हमारा सेंट्रल मेटल एटम है इसका हमें ऑक्सीडेशन नंबर भी पता होना चाहिए। तो पहले इस ब्रैकेट को सॉल्व करने के लिए, इस ब्रैकेट का नॉमेनक्लेचर करने के लिए, केटायन का नॉमेनक्लेचर करने के लिए हमें कितनी सारी चीजों से फैमिलियर होना है। बात क्लियर है? अब नेक्स्ट पॉइंट की हम बात करते हैं। जैसे मेरे पास है भाई ये, मैंने आपको क्या बोला, कैसे भी मिल सकता है। अब देखो इसमें क्या हो गया, ये जो पोटेशियम आप देख रहे हो ना, ये क्या होता है पोटेशियम, ये तो सब जानते हैं। तो ये क्या हो गया इस बार कैटायन, और ये पूरी कोऑर्डिनेशन एंटिटी हमारे पास हो गई एनायन। अब वापस देखो इसमें भी क्या है, लिगेंड है, सेंट्रल मेटल एटम है, कोऑर्डिनेशन नंबर भी है, और सेंट्रल मेटल एटम का कुछ ना कुछ तो क्या होगा, ऑक्सीडेशन स्टेट भी होगा। अब यहाँ नेक्स्ट हम रूल की बात करते हैं, वो क्या है, while naming the complex ligand name is written the first followed by the central metal atom. क्या बोल रहा है भाई ये, लिगेंड का जो नेम है वो पहले आएगा, किसके पहले आएगा, उस एंटिटी की, उस कोऑर्डिनेशन एंटिटी के सेंट्रल मेटल एटम से पहले। जैसे कि हम क्या करते थे, जब हम आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में सीखते थे, पहले हम सब्स्टिट्यूएंट को नेम करते थे। जो हमारा सब्स्टिट्यूएंट है ना, उसका पार्ट कौन प्ले करता है, यहाँ पे लिगेंड्स प्ले करते हैं। फिर हमारी मेन कार्बन चेन आती थी, वैसे ही यहाँ पे क्या आ जाएगा लास्ट में हमारा सेंट्रल मेटल एटम। क्लियर है बात? चलो अब ये चेक करते हैं यहाँ पे कितने लिगेंड्स हैं। अब देखो किसी भी एंटिटी में एक लिगेंड हो सकता है, दो हो सकते हैं, सारे सेम भी हो सकते हैं, और सारे अगर पांच छह लिगेंड्स प्रेजेंट हैं तो इट मे बी पॉसिबल कि पूरे के पूरे पांच और छह लिगेंड्स डिफरेंट हो। ठीक है, बात क्लियर? तो अब हम इनका क्या करेंगे भाई, नॉमेनक्लेचर करेंगे। ये क्या है, एन एच थ्री, इसको हम क्या बोलते हैं, अमीन। और जब हम इसको कहाँ पे यूज करते हैं, एज अ लिगेंड यूज करते हैं, हम इसको नाम देते हैं भाई अमीनो। क्या बोलते हैं, अमीनो। और ये क्या है, वाटर। वाटर को हम क्या बोलते हैं, एक्वा। ठीक है, अब ये तो हमने लिगेंड्स के नेम लिख लिए। इसके बाद आएगा हमारा किसका नेम भाई, सेंट्रल मेटल एटम का नेम, वो क्या हो जाएगा, क्रोमियम। ठीक है, अब ये तो हमारा कोऑर्डिनेशन एंटिटी का सिर्फ नॉमेनक्लेचर हुआ है। ये जो थ्री कोऑर्डिनेशन नंबर है इसका क्या है, इसके लिए हम यूज करेंगे जैसे हम यूज करते थे ऑर्गेनिक में di, tri, tetra, hexa, hepta, वैसे ही वर्ड्स हम यहाँ पे यूज करेंगे। अब देखो अमीन्स कितने हैं हमारे पास, थ्री, तो क्या हो जाएगा ये ट्राई अमीनो।
वैसे हमारे पास वाटर कितने हैं भाई? थ्री। ये क्या हो जाएगा? ट्राई एक्वा, और ये क्रोमियम तो है। अब सेंट्रल मेटल एटम के साथ हमें क्या सीखना है? इसका ऑक्सीडेशन स्टेट निकालना। कैसे इसका ऑक्सीडेशन स्टेट हम कैलकुलेट करेंगे, उससे पहले ये दोनों रूल समझ में आए। अब इंपॉर्टेंट रूल्स और भी हैं हमारे पास। देखो ये जो चार्ट है ये किस चीज का है, जितने भी एनायनिक लिगेंड्स हैं, कैटायनिक लिगेंड्स हैं और न्यूट्रल लिगेंड्स हैं, ठीक है। अब कैटायनिक लिगेंड्स का मतलब, एनायनिक का और न्यूट्रल का मतलब क्या है, कौन सा लिगेंड नेगेटिव चार्ज है, कौन सा लिगेंड पॉजिटिव चार्ज है और कौन से लिगेंड्स न्यूट्रल है। इनसे ही हमें कैसे, इनके बाद ही हम क्या निकाल पाएंगे, ऑक्सीडेशन स्टेट। अगर हमें पता ही नहीं है कि लिगेंड के पास चार्ज क्या है तो ऑक्सीडेशन स्टेट निकालना इम्पॉसिबल है, ठीक है। तो उसके पहले हम क्या सीखेंगे भाई, कौन से लिगेंड्स एनायनिक चार्ज होते हैं, कौन से लिगेंड्स कैटायनिक चार्ज होते हैं और कौन से लिगेंड्स न्यूट्रल होते हैं। और क्या सीखना है, यूनिडेंटेट लिगेंड कौन से थे, बाइडेंटेट कौन से थे, ट्राइडेंटेट कौन से थे और हेक्साडेंटेट, टेट्राडेंटेट, ये सारी बातें हमें सीखनी होती है। इसके बाद ही हम क्या कर सकते हैं, उन लिगेंड्स के ऑक्सीडेशन स्टेट को निकाल सकते हैं। तो ये चार्ट आप याद रखोगे। देखो फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, ये चारों हैलोजन्स तो कैसे होते हैं, नेगेटिवली चार्ज होते हैं। देखो फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन, इनको बोलते कैसे हैं, फ्लोरिडो, क्लोरिडो, आइडो और ब्रोमिडो। ये तो हो गया हैलोजन्स के बारे में। फिर ये है हमारे पास सल्फेट आयन, इसको क्या बोलेंगे, सल्फेटो। OH आयन, हाइड्रोक्सी आयन होता है ये, इसको क्या बोलते हैं, हाइड्रोक्सो। हाइड्रोक्सी के पास नेगेटिव चार्ज होता है, वाटर से ब्रेक होता है ना, H plus OH minus, तो OH माइनस हो गया हाइड्रोक्सो। साइनिडो, देखो ये जो है ना स्टार्टिंग के ये, ये सारे यहाँ तक यूनिडेंटेट लिगेंड है। कैसे है, यूनिडेंटेट लिगेंड है। देखो ये कलर थोड़ा दिख नहीं रहा, ये है हमारे यूनिडेंटेट लिगेंड्स, यहां से और यहां तक, साइनाइड तक, ठीक है। इसके बाद हमारे पास है oxalato, C two O four minus two, कौन सा है, ऑक्सिलेटो। ये कैसा है भाई, बाइडेंटेट लिगेंड है। फिर हमारे पास है कार्बोनेटो, एसीटेटो, ऑक्सो, परऑक्सो और सुपर ऑक्सो, ये सारे भी कैसे हैं भाई, यूनिडेंटेट है। सिर्फ बाइडेंटेट कौन सा है, ऑक्सिलेटो। ये सारे एनायनिक लिगेंड है। इतनी सारी चीजें क्लियर है, ठीक है भाई। जो सबसे फ्रीक्वेंट काम आने वाले हैं ना वो हैलोजन्स हैं, उसके बाद साइनिडो, हाइड्रोक्सो और ये हमारा ऑक्सिलेटो। बात क्लियर है।
वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन, ये सारे एनायनिक लिगेंड सबसे फ्रिक्वेंट काम आएंगे। तो ये सब तो हमने सीख लिए। अब हम बात करते हैं कैटायनिक लिगेंड्स के बारे में और कौन-कौन से कैटायनिक लिगेंड इंपॉर्टेंट है। देखो ये है हमारे पास हाइड्रोजीनियम, ये है नाइट्रोसोनियम, ये है नाइट्रोनियम और ये हमारे पास एनिलीनियम। जो सबसे फ्रिक्वेंट आपके पास काम आने वाला है वो बस एक ही है यहाँ पे, नाइट्रोसोनियम। सब पॉजिटिव चार्ज है, सारे के सारे यूनिडेंटेड लिगेंड है। कैसे है भाई? यूनिडेंटेड ओनली एक ही इलेक्ट्रॉन डोनेट करते हैं। अब बात करते हैं न्यूट्रल लिगेंड्स की। न्यूट्रल मतलब जिनके पास ना तो पॉजिटिव चार्ज है ना ही नेगेटिव चार्ज है। तो सुनो, ये है अमीन। क्या है? अमीन यूनिडेंटेड है, न्यूट्रल है। फिर वाटर न्यूट्रल होता है, ये तो हम जानते ही हैं। फिर है कार्बोनिल, नाइट्रोसिल, डाइऑक्सीजन, डाइनाइट्रोजन, पायरिडीन और इथाइलिन डायअमाइन। ये इथाइलिन डायअमाइन जो है ना वो आपको ऐसे भी लिखा हुआ मिलेगा ई एन के फॉर्मेट में। ये एक कैसा है? बाइडेंटेट लिगेंड है और ये भी फ्रीक्वेंट काम आने वाला है, अमीनो भी, कार्बोनिल और हाइड्रोक्स और एक्वा। ये चार लिगेंड्स यहाँ सबसे ज़्यादा काम आने वाले हैं। तो हमने क्या देख लिया? Cationic ligands, anionic ligands, neutral ligands. और हमने क्या चेक कर लिया भाई, ये सारे जो है इनमें से इतने ही इंपॉर्टेंट है, लिगेंड तो बहुत सारे हैं और यूनिडेंटेड कौन से है? अब देखो यूनिडेंटेड मैक्सिमम है, तो आपको सिर्फ का क्या करना है, जो बाइडेंटेड है उनको हम अलग से लर्न कर लेंगे। क्लियर बात है? अब आगे हम बात करते हैं नेक्स्ट रूल की। क्या है? Alphabetical order is followed while naming more than one ligand. क्या बोल रहा है भाई? अल्फाबेटिकल ऑर्डर आपको फॉलो करना है। कब फॉलो करना है? जब आपकी कोऑर्डिनेशन एंटिटी में more than one kind of ligands present है। जैसे कि ये वाला एग्जाम्पल ले लो, इस एग्जाम्पल में क्या है भाई, अमीनो भी है और एक्वा भी है। तो क्या करना है आपको? अल्फाबेटिकल ऑर्डर अरेंज करना है। जैसे हम ऑर्गेनिक में मिथाइल, इथाइल इन सब की बात करते थे, वैसे ही यहाँ पे भी हमें अल्फाबेटिकल ऑर्डर चेक करना है। इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है? प्रीफिक्स डाई, ट्राई, टेट्रा, इनको हम used in the naming same type of ligand. Same type of ligand के लिए हम यूज कर सकते हैं। जैसे कितने हैं भाई? तीन वाटर है मतलब ट्राई एक्वा, तीन अमीन्स है मतलब ट्राई अमीन्स, ठीक है। और इंपॉर्टेंट चीज क्या है यहाँ पे, इसके साथ साथ ये जो हमारे वर्ड्स होते हैं डाई, ट्राई, इनको हम यूज नहीं करते हमारे अल्फाबेटिकल ऑर्डर में, इनको कंसिडर नहीं करेंगे।
In case of naming polydentate ligands, prefix bis, tris, tetrakis etcetera are use. इसका क्या मतलब है समझते हैं। जैसे मेरे पास ई एन क्या है भाई, इथाइलिन डाइअमीन, ये एक बाइडेंटेट लिगेंड है, ठीक है। अब ये बाइडेंटेट लिगेंड है खुद ही और खुद तीन बार रिपीट भी हो रहा है, तो ऐसे लिगेंड्स के लिए हम जो प्रीफिक्स यूज करेंगे वो कौन से करेंगे, bis, tris, tetrakis. Is that clear? जैसे हमने लिखा भाई तीन टाइम्स रिपीट हो रहा है तो tris ethane one two diamine. Clear है? सिर्फ और सिर्फ किसके लिए यूज करेंगे, जब हमारे यूनिडेंटेट लिगेंड को छोड़ के कोई भी लिगेंड मल्टीपल टाइम्स रिपीट होगा तब, ठीक है। नेक्स्ट पढ़ते हैं, name of the anionic ligand and in O, those of the neutral and cationic ligands are the same except aqua for water. क्या बोल रहा है भाई, जितने भी हमारे नेगेटिव वाले लिगेंड्स हैं उनको हम किससे एंड करेंगे, ओ से। जैसे क्लोरिडो, फ्लोरिडो, आयोडिडो, ब्रोमिडो, ओ से एंड करेंगे। और जो न्यूट्रल लिगेंड्स हैं उनको एज इट इज यूज करेंगे जैसे कि उनका नेम होता है, एक्सेप्ट वाटर। वाटर को क्या बोलते हैं, एक्वा। आगे पढ़ो, amine four N H three, carbonyl four C O and nitrosyl four N O. क्या बोल रहा है भाई, जैसे उनके नाम है वैसे ही हम लेंगे, सिर्फ वाटर का नेम कैसे लिया है, एक्वा लिया है, ठीक है। Example N I C L two P P H three का होल ट्वाइस। तो ये कौन सा एग्जाम्पल है, देखो इसमें क्लोरो कितने टाइम्स है, टू टाइम्स है, तो डाई क्लोरो। अब ये कैसा है, वापस से एक बाइडेंटेट लिगेंड आ गया और एक न्यूट्रल लिगेंड है, तो ट्राइफेनिल फॉस्फीन कितने टाइम्स है, टू टाइम्स, तो हम यूज करेंगे भाई बिस। और लास्ट में हम अपने सेंट्रल मेटल एटम का नेम लिखते हैं। इसके लिए अभी हम रूल पढ़ने वाले हैं, इसलिए अभी तक सेंट्रल मेटल एटम के नेम को हमने कहीं भी कंसीडर नहीं किया। तो अगली चीज पढ़ो, While naming the central atom or ion, oxidation state of the metal in cation, anion or neutral coordination entity is indicated by Roman numeral in the parenthesis. क्या बोल रहा है, जब भी आप सेंट्रल मेटल एटम का नेम करोगे तब क्या करोगे, उसका ऑक्सीडेशन स्टेट लिखोगे। और ऑक्सीडेशन स्टेट जो हमें लिखना है किस में लिखना है, इंग्लिश वाली मैथ्स में नहीं लिखना है, रोमन में लिखना है। ठीक बात समझ में आई? अब हमने मैक्सिमम या सारे रूल्स पढ़ लिए हैं किस चीज़ के, हमारे कोऑर्डिनेशन एंटिटी के नॉमेनक्लेचर के। तो अब हम पढ़ते हैं आगे एग्जाम्पल। ये एग्जाम्पल हम देख रहे हैं बहुत देर से, C R N H three का होल थ्राइस, एच टू ओ का होल थ्राइस और सी एल थ्री। अब हमने सारे रूल्स पढ़ लिए, अब हम इसका नेम करते हैं। देखो ये क्या है मेरे पास? अमीन है और ये है एक्वा। तो अमीन में ए एम आई एन ई और ए क्यू यू ए। तो पहले अल्फाबेटिकल भाई एम आता है और फिर क्यू आता है, तो पहले अमीन लिखेंगे फिर एक्वा। अभी देखो अमीन कितने टाइम्स है भाई? थ्री टाइम्स, तो क्या हो जाएगा? ट्राई अमीन। फिर दूसरा लिगेंड लिखेंगे ट्राई एक्वा। अब ये तो हमारे किसके नेम हुए? लिगेंड्स के। अब बारी आएगी सेंट्रल मेटल एटम की। सेंट्रल मेटल एटम कौन सा है भाई? सी आर, क्रोमियम। इतना क्लियर है। अब लिखना है इसका ऑक्सीडेशन स्टेट। देखो ऑक्सीडेशन स्टेट कैसे निकालना है, ये इंपॉर्टेंट चीज है। कैसे निकालते हैं ये देखो, ये कौन सा लिगेंड है? न्यूट्रल लिगेंड है। जिसका भी निकालना है उसको हमने मान लिया भाई एक्स, प्लस करेंगे। अब कौन सा लिगेंड है? न्यूट्रल लिगेंड है। न्यूट्रल लिगेंड के लिए चार्ज क्या होगा भाई? जीरो होगा। और कितने टाइम्स है? थ्री टाइम्स। प्लस वाटर भी कैसा है? एक न्यूट्रल लिगेंड है। ठीक है, ठीक है भाई, जीरो थ्री टाइम्स। अब ये बताओ भाई क्लोरीन जो है हमारा ये कैसा है? नेगेटिव है और कितने हैं? तीन है। तो ये हो जाएगा minus one into three is equals to zero. तो अब इसको कैलकुलेट करना है, तो x की वैल्यू क्या आ जाएगी भाई यहाँ पे? प्लस में थ्री। इसका मतलब क्रोमियम के ऊपर ऑक्सीडेशन स्टेट कितना है? प्लस का थ्री। तो इसको हम कैसे लिखते हैं? रोमन न्यूमेरल्स में वन टू थ्री, ये हो गया क्रोमियम का ऑक्सीडेशन स्टेट। और लास्ट में हम लिख देंगे हमारे एनायन को। क्या है भाई? थ्री टाइम्स क्लोरीन है तो क्लोरीन को लिखते हैं क्लोराइड। अब जो भी स्पीसीज ना ब्रैकेट के बाहर आएगी उसका कोऑर्डिनेशन नंबर हम यूज नहीं करेंगे, चाहे कैटायन पार्ट में आ जाए चाहे एनायन पार्ट में आ जाए। बात समझ में आई? अगर आगे आएगी तो भी हम उसका नंबर नहीं लिखेंगे और अगर लास्ट में आएगी तभी भी कोऑर्डिनेशन नंबर नहीं लिखेंगे। तो क्या हो जाएगा भाई ये? क्लोराइड। ठीक बात, ये हमने फर्स्ट एग्जाम्पल देख लिया सारे रूल्स पढ़ने के बाद। अब नेक्स्ट एग्जाम्पल की हम बात करते हैं। If the complex ion is an anion, the name of the metal ends with the suffix ate. ये इंपॉर्टेंट चीज है। जैसे मैंने आपको बताया हमारा जो कोऑर्डिनेशन कॉम्प्लेक्स है एज अ केटायन भी मिल सकता है और एज अ एनायन भी हमें मिल सकता है। अगर हमारा कोऑर्डिनेशन जो हमारा कॉम्प्लेक्स है वो हमें एनायन की फॉर्म में मिलता है तो उसके लिए हम सफिक्स क्या यूज करेंगे? एट। जैसे क्रोमियम होगा तो क्रोमेट, और कोई भी एलिमेंट होगा जैसे जिंक होगा तो जिंकेट, कोबाल्ट होगा तो कोबाल्टेट, कॉपर होगा तो कॉपरेट, ऐसे हमें इन्हें यूज करना है। ठीक है, तो ये हमारा पॉजिटिव है और ये हमारा है भाई नेगेटिव स्पीसीज। तो यूज करें। चलो ये क्या हुआ भाई? पोटेशियम। मैंने क्या बोला, जो भी स्पीसीज कोऑर्डिनेशन स्फीयर के बाहर आएगी उसका हम कोऑर्डिनेशन नंबर नहीं लिखेंगे। तो पोटेशियम के पास कितने हैं? टू, तो इसका कोऑर्डिनेशन नंबर नहीं लिखना है, बिल्कुल ठीक है। तो हमने सिर्फ लिख दिया पोटेशियम। अब ये है हमारा नेगेटिव आयन और ये है हमारा लिगेंड। लिगेंड कौन सा है? हाइड्रोक्सो। नेगेटिव लिगेंड है इसलिए क्या यूज करेंगे? ओ सफिक्स, ठीक है। तो ये हो गया हाइड्रोक्सो। कितने टाइम्स है भाई? फोर टाइम्स। तो क्या लिख देंगे? टेट्रा हाइड्रोक्सो, ठीक है, ये हो गया टेट्रा हाइड्रोक्सो। अब लिखना है हमें सेंट्रल मेटल एटम। लास्ट काम है, सेंट्रल मेटल एटम कौन सा है? जिंक। क्योंकि ये एनायन है तो क्या लिखेंगे? एट। ये हो गया जिंकेट। और अब बिल्कुल लास्ट काम करना है, वो क्या है? यहाँ पे इस जिंकेट का ऑक्सीडेशन स्टेट लिखना है। चलो फिर लिखते हैं। देखो ये क्या है हमारा? प्लस टू। पोटेशियम पे कितना चार्ज होता है? प्लस वन। कितने टाइम है भाई? टू टाइम्स है। अब किसका निकालना है? इस स्पीस का निकालना है। ये हो गई हमारी एक्स। ये कितना है ओ एच भाई? फोर टाइम्स है, ठीक है भाई, फोर टाइम्स लिख दो इसको। ये हमने लिख दिया इसको फोर टाइम्स। ओ एच कैसा है? एक एनायनिक लिगेंड है, इस पे चार्ज कितना होता है? Minus one is equals to zero. तो ये कितना हो जाएगा? Plus two plus x minus four is equal to zero. तो एक्स हमारा आ जाएगा भाई प्लस का टू। तो ऐसे हमने क्या निकाला? जिंक के ऊपर चार्ज कितना आएगा। तो ये हमारा निकल गया जिंक आयन के ऊपर plus two charge. Roman numbers में लिखना है, लिख दिया भाई टू। तो आगे बात समझ में कैसे हम यहाँ पे इनका ऑक्सीडेशन स्टेट निकालते हैं। अगला एग्जाम्पल खुद से ट्राई करेंगे। चलो पहले लिगेंड्स को नेम करना है। लिगेंड्स हमारे पास है तीन, अल्फाबेटिकली चेक कर लेते हैं। ये है अमीन, ये है एक्वा और ये है क्लोरो। तो पहले तो इन दोनों में से आएगा, कौन सा आएगा? अमीन आएगा। कितने टाइम्स है भाई ये? फोर टाइम्स है। और ये स्पीसीज कौन सी है? कैटायनिक स्पीसीज। ये कौन सी है? क्लोरीन वाली एनायनिक स्पीसीज, ठीक है। अब ये लिखना है कितने टाइम्स है भाई? टेट्रा अमीन। अब कौन सा आएगा? अल्फाबेटिकली एक्वा। कितने टाइम है? वन टाइम है, डायरेक्ट लिख देंगे एक्वा। अब कौन सा आएगा? क्लोरो। अब आप सोच रहे होंगे यार मैम इतना क्लोज क्लोज क्यों लिख रही है, क्योंकि इनके बीच में हमें स्पेस नहीं देना है। मैं जो थोड़ा स्पेस दे रही हूँ ये दिखाने के लिए कि यहाँ से दूसरा लिगेंड शुरू है, ठीक है, इनके बीच में कोई स्पेस नहीं आता। टेट्रा अमीन एक्वा क्लोरो। अब आएगा हमारा सेंट्रल मेटल एटम कोबाल्ट।
अब क्या इस मेटल के पास ये एनायन है? नहीं, तो हम इसको एट लिखेंगे? नहीं, डायरेक्ट लिख देंगे जो भी मेटल है कौन सा है भाई, कोबाल्ट। यहाँ इसका ऑक्सीडेशन नंबर लिखेंगे और लास्ट में हमारे पास है भाई क्लोराइड। अब इसका ऑक्सीडेशन स्टेट और निकालना है, वो हमें आता है एक्स, फिर इसके लिए है भाई ज़ीरो क्योंकि न्यूट्रल है, ये भी है ज़ीरो क्योंकि न्यूट्रल है, क्लोरीन माइनस वन और साथ में ये क्लोरीन है माइनस टू, तो x की वैल्यू हो जाएगी प्लस थ्री। तो यहाँ हम लिख देंगे वन टू थ्री। ये माइनस टू कैसे हुई? क्योंकि क्लोरीन पे चार्ज होता है माइनस वन और क्योंकि ये टू टाइम्स है इसीलिए मैंने डायरेक्ट लिख दिया वो माइनस टू। तो ऐसे हमने क्या किया, एक बढ़िया सा एग्जाम्पल सॉल्व किया। आगे एक बार खुद से ट्राई करेंगे नेक्स्ट एग्जाम्पल। तो चलो इसको अपने से ट्राई करते हैं। ये एग्जाम्पल हम ऑलरेडी कर चुके हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं कि थ्री ए एल ओ एक्स का होल थ्राइस। ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है, अभी पता चलेगा क्यों इंपॉर्टेंट है। देखो ये कैटायन है और ये हमारा एनायन है। कैटायन क्या है? पोटेशियम। फिर क्या है? OX, क्या होता है? ऑक्सिलेटो। और ये कैसा लिगेंड है? एक बाइडेंटेट लिगेंड है, डाइडेंटेट, ठीक है। तो कितनी टाइम्स है भाई ये? थ्री टाइम्स है। तो जब बाई या फिर ट्राइडेंटेट लिगेंड्स हमारे पास होते हैं उनके लिए हम प्रीफिक्स क्या यूज करते हैं? ट्रिस, टेट्राकिस, बिस। अब ये थ्री टाइम्स है तो क्या यूज करेंगे भाई? ट्रिस, ट्रिस ऑक्सिलेटो। आगे देखो क्या है, एल्यूमिनियम। अब एल्यूमिनियम को क्या लिखेंगे? एल्यूमिनेट। क्यों लिखेंगे एल्यूमिनेट? क्योंकि ये कैसा है भाई, एक नेगेटिव लिगेंड, नेगेटिव स्पीसीज है, एनायनिक स्पीसीज है। और लास्ट काम क्या है इसका? चार्ज लिखना। अब चार्ज लिखना है, हमने देखा ऑक्सिलेटो कैसा है, एक नेगेटिव आयन, नेगेटिव लिगेंड है। जब हम कौन सा पढ़ रहे थे, इस चार्ट को हमने पढ़ा, तब हमने देखा भाई ऑक्सिलेटो आएगा हमारे इस चार्ट में नेगेटिव एनायनिक लिगेंड्स पे, और ये है ऑक्सिलेटो। इस पे चार्ज कितना है देखो, माइनस का टू। अब माइनस टू है बाइडेंटेड लिगेंड, और कितनी टाइम्स रिपीट हो रहा है भाई, ये थ्री टाइम्स रिपीट हो रहा है। तो इसका नेम हम कैसे लिखेंगे, देखो माइनस टू, देखो ये हो जाएगा plus three plus x minus का टू और कितनी टाइम है भाई, ये थ्री टाइम्स है, तो कितना हो जाएगा हमारा x is equal to three हमें जो है मिल जाएगा यहाँ से। तो एल्यूमिनेट के ऊपर चार्ज कितना आ जाएगा, थ्री। हर हर कोई अपना आंसर चेक करो, क्या तुमने सेम ही लिखा है नॉमेनक्लेचर जो हमने लिखा है? तो इसका मतलब हमें यहाँ पे इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स का भी आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर लिखना आ गया। ये हमारे पास था एक तरीका। अब दूसरे में और देख लेते हैं कुछ और लिगेंड्स। सिर्फ एक ही स्पीसीज है और कार्बोनिल कैसा है, एक न्यूट्रल लिगेंड है, तो क्या हो जाएगा भाई, tetra carbonyl, tetra carbonyl nickel, N I C K L E, nickel. अब देखो इसके ऊपर ऑक्सीडेशन स्टेट कितना आएगा, क्योंकि ये कैसे है, न्यूट्रल है, इसके ऊपर चार्ज है जीरो, तो जीरो अगर ऑक्सीडेशन स्टेट होगा ना तो आपको वो भी लिखना है। इसीलिए मैंने सिंपल एग्जाम्पल दिया है यहाँ पे। ऐसा नहीं है कि उसके ऊपर ऑक्सीडेशन स्टेट जीरो आएगी और हमें छोड़ देना है, नहीं, जीरो ऑक्सीडेशन स्टेट भी हमें मेंशन करनी है। जो हमारे रूल्स हैं हमें तो अपना काम करना है, ठीक है। अब नेक्स्ट यहाँ पे देखो दूसरा कॉन्सेप्ट कौन सा है, फॉर्मूला राइटिंग का। अभी तक हमने क्या किया, हमने फॉर्मूला से हमारा आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर लिखा, अब हम आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर से फॉर्मूला लिखेंगे। ये बहुत सिंपल है। तो देखो पहले लिगेंड का नाम होगा क्योंकि यही हमारे रूल के अंदर था। तो ये लिगेंड्स कौन से दे रखे हैं, देखो टेट्रा अमीन, अमीन हमें पता है कौन सा होता है भाई, एन एच थ्री। तो जो आपको बोल रहा है ना क्वेश्चन में वो सारे काम करते जाओ। कितने टाइम्स है, फोर टाइम्स है। फिर क्या है, डाई एक्वा, एक्वा कौन सा था भाई, वाटर था, और कितने टाइम्स है, टू टाइम्स है। इसके बाद देखते हैं कौन सा लिगेंड है भाई, कोबाल्ट। कोबाल्ट तो क्या है, एक सेंट्रल मेटल एटम है। और इंपॉर्टेंट चीज देखो, ये कोबाल्ट लिख रहा है, अगर यहाँ पे लिखा हुआ होता कोबाल्टेट तो क्या समझ में आता कि ये नेगेटिव लिगेंड है, और पहले हमेशा कौन सा आता है, पॉजिटिव वाला। तो ये हो जाएगा कोबाल्ट और ये हमारी कैटायनिक स्पीसीज होगी। एनायनिक क्या है भाई, क्लोराइड। अब लास्ट चीज हमें देखनी है, इसके ऊपर चार्ज कितना है भाई, थ्री चार्ज है। इसका मतलब इसका जो चार्ज है, देखो हम कैसे लिखते हैं, जैसे सी ए सी एल टू हम लिखते हैं, C A C L two, calcium पे कितना चार्ज होता है, प्लस टू, क्लोरीन पे कितना होता है, माइनस वन। अब कैसा होता है, क्योंकि कैल्शियम के ऊपर प्लस टू चार्ज होता है और क्लोरीन के ऊपर माइनस वन, तो ये क्रॉस होता है। और फॉर्मूला कैसे बनता है हमारा, पहले केटायनिक स्पीसीज फिर एनायनिक, और इनके जो क्या होते हैं चार्जेस होते हैं वो इनके नीचे आते हैं ऐसे, इसका चार्ज इसके पास और इसका चार्ज इसके पास, तो बन गया सी ए सी एल टू। वैसे ही हमारी केटायनिक स्पीसीज है, इसके पास कितना चार्ज है, प्लस थ्री है। एनायनिक वाली के पास कितना है भाई, इसको मैं नीचे लिख देती हूँ, एनायनिक वाली के पास कितना है, माइनस वन। तो कैसे आएगा ये, ऐसे जाएगा, इसका मतलब ब्रैकेट पे तो आएगा वन और क्लोरीन के पास जाएगा थ्री। तो ऐसे हमें क्वेश्चन सॉल्व करना है। कोबाल्ट के पास दे रखा है प्लस थ्री, इसका मतलब यहाँ पे आ जाएगा भाई थ्री और इसके पास आ जाएगा वन। तो ये हुआ हमारा tetra ammine di aqua cobalt chloride. अगर फिर भी कंफ्यूजन हो तो क्या करना है, इसको छुपाएंगे हम और इसका नॉमेनक्लेचर करके देखेंगे। अगर नॉमेनक्लेचर सेम आएगा इसका मतलब हमने नेम भी क्या लिखा है, बिल्कुल सही। बहुत सिंपल है। नेक्स्ट देखते हैं एक और एग्जाम्पल, आयरन थर्ड, इसका मतलब ये पहले दे दिया, ये क्या हो गया केटायन। हेक्सासाइनिडोफेरेट एट दे दिया, मतलब कोऑर्डिनेशन एंटिटी कैसी है, एनायनिक में है। तो ये हो जाएगी हमारी कोऑर्डिनेशन एंटिटी एनायनिक और आयरन मतलब एफ ई। पहले सिर्फ एलिमेंट्स लिखेंगे, ऑक्सीडेशन स्टेट्स को बाद में चेक करेंगे। तो आयरन हो गया। अब देखो हेक्सासाइनिडो सी एन कितने टाइम्स है, सिक्स, हेक्सा मतलब सिक्स, फिर से फेरेट मतलब दोनों जगह भाई आयरन है। अब चार्ज देखेंगे, देखो इस पे कितना है टू, इस पे है भाई टू और इस पे दे रखा है थ्री, तो ये हो जाएगा क्रॉस और क्या बन जाएगा F E two F E C N का होल सिक्स और ये हो जाएगा थ्री। तो कितना सिंपल है ना एग्जाम, इनका फॉर्मूला से, इनके नेम से फॉर्मूला बनाना हमें तो बहुत अच्छे से आ गया और ऐसे कोई भी गलती भी नहीं होगी। वापस से कर लेंगे, अगर डाउट है कि ये गलत हो सकता है तो हम क्या करेंगे, हम वापस से जो स्पीसीज हमने लिखी है इसको नॉमेनक्लेचर करके देख लेंगे। तो अगर ये सही नॉमेनक्लेचर आएगा ऊपर जैसे, इसका मतलब हम सही काम कर रहे हैं। अब यहाँ पे हमने आज दोनों चीज़ें सीख ली। नॉमेनक्लेचर में क्या सीखा, पहले जितने भी फॉर्मूला दे रखे हैं उनसे हमने नॉमेनक्लेचर करना सीखा। पहले लिगेंड का करना है, केटायनिक का करना है, फिर एनायनिक का करना है। एनायनिक कॉम्प्लेक्स अगर आएगा तो एट यूज़ करेंगे। फिर हमने क्या देखा भाई, नॉमेनक्लेचर से फॉर्मूला राइटिंग। तो आज की क्लास को हम सिर्फ नॉमेनक्लेचर की क्लास पे ख़त्म करते हैं। आगे की क्लास में हमें पढ़नी है क्रिस्टल फील्ड थ्योरी और बैलेंस बॉन्ड थ्योरी। तब तक के लिए पढ़ते रहिए, हंसते रहिए। Thank you.